Hello students, welcome to Talking Textbooks Leaving No Child Behind. मैं Akshay Malav लेके आया हूं आपके लिए teaching from Kota to India live. जी हाँ, जहां हम आपको सिक्स टू एट के OLYMPIADS के साथ साथ NTSE, NSEJS और PRMO की तैयारी करवाते हैं। इसी के साथ साथ आपको यहाँ पर सिक्स टू टेंथ के स्कूल एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन भी हम कर पाते हैं, ताकि आप उनके अंदर बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकें। ठीक है, घर बैठ के आप यहाँ पर लेक्चर्स ले रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर OLYMPIADS की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, आपको यहाँ पर किसी ना किसी OLYMPIAD को जो है क्रैक करना है, उसके अंदर अच्छी रैंक लेके आनी है, तो हम यहाँ पर आपकी उसी में ही मदद करने वाले हैं। और हमारी एक्सपर्ट टीम, पूरी एक्सपर्ट टीम आपको यहाँ पर आपके स्कूल एग्जामिनेशन में भी हेल्प करने वाली है। सारी चीज़ें आपको यहाँ पर डिटेल में पढ़ाई जा रही हैं, बहुत बेसिक से बेसिक कॉन्सेप्ट्स भी आपको यहाँ पर समझाए जा रहे हैं। ठीक है, सो आई होप आप लोग भी अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, प्रॉपर नोट्स ले रहे हैं, प्रॉपर लेक्चर्स ले रहे हैं हमारी पूरी फैकल्टी टीम से। ओके, और यहाँ पर अपने सिलेबस को कंप्लीट कर रहे हैं, अपनी स्टडीज पे ध्यान दे रहे हैं रेगुलरली। ठीक है, सो यहाँ पर हम क्या पढ़ रहे हैं? यहाँ पर हम CHEMISTRY पढ़ रहे हैं। I teach you chemistry, my name is Akshay Malav as you know. So यहाँ पर आज हम क्या कर रहे हैं, न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं in chemistry in our class 7th, that is water a precious resource, है ना। WATER क्या है हमारा? PRECIOUS Resource है, बहुत ही अच्छा PRECIOUS Resource है, यानी कि बहुत ही असेंशियल अगर मैं वर्ड यूज करूं तो यहाँ पर क्या है, WATER है। जैसे air as a precious resource है, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे लिए अवेलेबल है, बट WATER के लिए यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं कॉस्ट लगता है, है ना। आपके घर में पानी आता है तो वहाँ पर आपको उसका जो है बिल देना होता है। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ जगह ये कॉस्टली है, यहाँ पर कुछ जगह इस पे जो है टैक्स लगता है, यानी कि आपको, अ, पे करना पड़ता है। ओके, और कुछ जगह ये जो है फ्री ऑफ कॉस्ट यूज किया जा रहा है। ठीक है, WATER को हम यहाँ पर बहुत सारी जगहों पे यूज करते हैं। ओके, सो इस चैप्टर में हम WATER के बारे में डिस्कस करेंगे, WATER किस तरीके से हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा PRECIOUS है और किस तरीके से हम जो है इसको यहाँ पर, अ, वेस्ट कर रहे हैं। Okay, so we'll discuss all the things about water in this chapter. ठीक है, और यहाँ पर Waste Water को किस तरीके से मैनेज किया जाता है वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। ओके, सो इस तरीके से जो भी टॉपिक्स आपके कवर होंगे है ना, इस चैप्टर के अंदर या फिर अदर सब्जेक्ट्स में जो भी टॉपिक्स आपके चल रहे हैं उससे रिलेटेड अगर आप हमारा सैंपल मटेरियल देखना चाहते हैं तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। कहाँ पर? टेलीग्राम ऐप पर। टेलीग्राम ऐप पर जाके आपको क्या करना है, अपनी रेलेवेंट क्लास के ग्रुप लिंक को वहां पर ज्वाइन अप करना है। जैसे कि for class 7 the group link is T T B zero seven, है ना। आप वहां पर जाकर के अपने इस ग्रुप लिंक को ज्वाइन अप कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से। और इसके बाद यहां पर जाकर के आपको क्या करना है, वो स्टडी मटेरियल डाउनलोड करना है, उसको प्रैक्टिस करना है। उसके अंदर बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं और अगर वो चीज़ आपको पसंद आती है, जो कि आई गारंटी कि आपको वो पसंद आने वाली है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप जा सकते हैं हमारी वेबसाइट पे, that is talking textbooks dot in, है ना। यहाँ पर जाने के बाद आपको क्या मिलने वाला है बच्चों, यहाँ पर जाने के बाद आपको पूरा कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी मटेरियल मिलेगा, है ना। आपको चाहिए होगा कि मुझे अदर सब्जेक्ट्स का भी इसी तरीके से मटेरियल मिल जाए, ओके, कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी मटेरियल मिल जाए, या फिर जो है यहाँ पर, आ, सब कुछ टेस्ट सीरीज भी मैं ज्वाइन अप कर लूँ, तो वो सारी चीज़ें हम आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहे हैं। किसके अंदर? फाउंडेशन एंड OLYMPIAD कोर्स के अंदर फॉर CLASS 7, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर वेबसाइट पर जाकर के चूज करते हैं foundation and olympiad for class 7, आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट पैकेजेस देखने को मिलेंगे, ठीक है, जिसके अंदर आपको यहाँ पर कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी मटेरियल के साथ साथ, ओके, आपको क्या मिलने वाला है, कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी मटेरियल के साथ साथ आपको यहाँ पर रिकॉर्डेड एंड लाइव क्लासेस मिलेंगी फ्रॉम TTB एक्सपर्ट्स, ओके। इसी के साथ साथ homework submission, bi weekly quizzes and periodic test paper भी आपको जो है यहाँ पर मिलने वाले हैं, ठीक है। तो आप इसमें से जो भी आपको अच्छा लग रहा है उसे आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं, बाय नाउ पे क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद आप कहाँ जाएंगे, यहाँ प्राइस डिटेलिंग ऑप्शन में। सेकंड पैकेज की अगर मैं बात करूं यहाँ पर, तो आपको अगर, अ, फुल कोर्स स्टडी मटेरियल नहीं चाहिए, कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी मटेरियल नहीं चाहिए, तो आप यहाँ पर सेकंड पैकेज भी चूज कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको यहाँ पर पीरियोडिक टेस्ट पेपर दिए जाते हैं। देखो, पीरियोडिक टेस्ट पेपर से होता क्या है, यहाँ पर आपको एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट मिलता है, ठीक है। इसी के साथ साथ आप उससे अपनी रैंक इवैल्यूएट कर सकते हैं, अपनी परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हैं कि आप कहाँ पर जो है गलतियां कर रहे हैं, कहाँ पर मिस्टेक्स कर रहे हैं, क्या आपकी वीकनेसेस है और किस टॉपिक पे आपको वर्क करने की ज़रूरत है, ठीक है। जो आपकी स्ट्रेंथ है वो तो स्ट्रेंथ है ही सही, आपकी वीकनेसेस को भी आपको अपनी स्ट्रेंथ्स के अंदर कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें किससे पता चलती है, जब आप यहाँ पर रेगुलरली टेस्ट देते हैं, तो रेगुलरली चेक करते हैं अपनी परफॉर्मेंस को कि अब जो है आप किस तरीके से यहाँ पर मार्क्स लेके आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप जब प्राइस डिटेलिंग ऑप्शन में जाएंगे, अगर आपको इसकी प्राइस मनी ज़्यादा लग रही है तो आप यहाँ पर डिस्काउंट फ्रॉम कूपन ऑप्शन भी अवेलेबल कर रहे हैं, ठीक है, अवेलेबल कर सकते हैं। कैसे? आपको अप्लाई करना होगा कूपन कोड यहाँ पर AMLIVE। जैसे ही आप AMLIVE अप्लाई करेंगे आपको यहाँ पर क्या मिलने वाला है, 30% का डिस्काउंट मिलने वाला है, ठीक है। तो 30% का डिस्काउंट आपको तभी मिलेगा जब आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे क्या, AMLIVE, ठीक है। और उसके बाद आप यहाँ पर बाय पैकेज पे क्लिक करके इसे बाय कर सकते हैं बड़ी आसानी से through credit card, debit card और थ्रू नेट बैंकिंग, ठीक है। तो फटाफट से जो है आप ज्वाइन अप कर सकते हैं हमारे साथ, सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। And if you have any doubt, okay, अगर आपके मन में कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ डाउट है, तो आप यहाँ पर कॉल कर सकते हैं इन नंबर्स पे। अपनी क्वेरीज, अपने डाउट, अपने क्वेश्चंस जो है बेझिझक यहाँ से आप पूछ सकते हैं, ठीक है। नंबर बहुत सिंपल है, फटाफट से नोट कर सकते हैं, 9549041111, ओके। तो चलिए हम Lecture को यहाँ पर आगे बढ़ाते हैं। और जैसा कि आपको पता ही है हम क्या करते हैं, Lecture शुरुआत करने से पहले हम यहाँ पर कार्डिनल प्रॉमिस करते हैं। Okay, what we do, we do cardinal promise. Okay, तो फटाफट से कार्डिनल प्रॉमिस कर लीजिए। I promise, I promise, I promise to listen to the complete lecture and make proper notes of it so that I can become a smart student. ताकि मैं क्या बन सकूं, यहाँ पे स्मार्ट स्टूडेंट बन सकूं। क्या बनना है आपको? स्मार्ट स्टूडेंट बनना है, ठीक है। स्मार्ट आप ऑलरेडी है, आई नो, ओके। थोड़े से सिंसियर हो जाइए, थोड़े से यहाँ पर ऑनेस्ट रहिए Lecture के दौरान, ठीक है। Lecture को पूरा ध्यान से सुनिए और प्रॉपर नोट्स यहाँ पर लेते रहिए, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर Lecture की शुरुआत करते हैं। आज जो आपके लर्निंग Outcomes इसके अंदर होने वाले हैं वो क्या हैं, that is introduction, basic introduction पढ़ेंगे हम। Water क्यों हमारे लिए जो है एज अ PRECIOUS Resource है, availability of water, composition of water, states of water के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इस पूरे चैप्टर में बेसिकली आप पढ़ने वाले हो Availability of water, water कितना हमारे पास अवेलेबल है, कितना बचा हुआ है और आ, कितना यहाँ पर जो है इट्स ऑफ नो यूज, ठीक है। वो सारी चीजें हम इसके अंदर डिस्कस करने वाले हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पर बहुत सारी टर्म्स आने वाली है Water के अंदर, उन सारी चीजों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और लास्ट में एक यहाँ पर ये बड़ा टॉपिक है, that is waste water management, waste water story, okay, जिसे हम इसी चैप्टर के अंदर कवर अप करने वाले हैं। किस तरीके से आप Waste Water को यहाँ पर मैनेज करते हो, ट्रीट करते हो, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। So see lecture 1 of water as your a PRECIOUS Resource, ठीक है, ओके। चलिए now see that शुरुआत करते हैं that water is essential substance, जिसे हम बोले है ना, एक RESORCE है हमारी लाइफ के लिए, ठीक है। We all depend on water, हम सभी किस पे डिपेंडेंट हैं? WATER पे डिपेंडेंट। किस पे डिपेंडेंट है? WATER पे डिपेंडेंट है। And it is your vital source और the we can say that vital substance, ठीक है। कौन सा है वाइटल सब्सटेंस? WATER. WATER क्या है आपका? वाइटल सब्सटेंस है and diverse by its nature, ठीक है। तो WATER के बिना हम यहाँ पर कुछ दिन ही जिंदा रह पाएंगे, जैसे एयर के बिना, है ना। एयर और WATER अगर मैं बात करूं तो एयर के बिना आप यहाँ पर कुछ मिनट्स ही जिंदा रह सकते हैं, ठीक है। अगर सांस नहीं ले पाएंगे तो यू विल डाई, ओके, आप मर जाएंगे। बट WATER के बिना भी आप यहाँ पर क्या होंगे? यू विल डाई, मर जाएंगे आप, ठीक है। WATER के बिना हम यहाँ पर एक दिन, दो दिन, तीन दिन रुक सकते हैं, बट WATER के बिना हम यहाँ पर ज़्यादा दिन सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। हमारी पूरी बॉडी जो है अराउंड 70% जो है वो किससे मिलके बनी है? WATER से मिलके बनी है, ठीक है। हमारी पूरी बॉडी के अंदर क्या है? WATER है, ओके। 30% ही एज अ solid स्टेट हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट है, बाकी सारा क्या है? फ्लूइड ही फ्लूइड है जो कि फ्लो कर रहा है रेगुलरली हम बॉडी के अंदर, ओके। तो यहाँ पर WATER एक एसेंशियल यहाँ पर वाइटल सब्सटेंस है जिसे हमें यहाँ पर रेगुलरली क्या होना करना चाहिए, कंज्यूम हम करते हैं और करना भी चाहिए, ठीक है। इसके बिना हमारी बॉडी की पूरी प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पर आपका जो है ब्लड फ्लो नॉर्मल नहीं होगा, ठीक है। बॉडी को यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती है। WATER को हम बोलते हैं as a universal solvent, okay. Universal solvent क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये बहुत सारी चीज़ों को अपने अंदर डिसॉल्व कर लेता है, है ना, उनको डिकम्पोज कर देता है। तो यहाँ पर हमारे फूड के डाइजेशन के लिए भी WATER जो है एज अ एसेंशियल सब्सटेंस जो है काम आता है, है ना। हमारे खाने में यूज आता है। कहाँ कहाँ यूज आता है WATER? WATER की अगर मैं बात करूँ तो वॉशिंग में यूज आता है, ड्रिंकिंग में यूज आता है, एग्रीकल्चर में यूज आता है, ठीक है। और यहाँ पर बाथिंग में, बेदिंग में जो है आपका WATER यूज आता है। तो इसी तरीके से बहुत बहुत सारे इसके यूजेस हैं जहाँ पर WATER बेसिकली काम आता है, ठीक है। कुकिंग में हम सब यूज लेते ही हैं, यूटेंसिल्स क्लीन करने में हम WATER का ही यूज लेते हैं, ओके। सो इस तरीके से WATER के यहाँ पर बहुत सारे यूजेस हैं और बहुत ही ये एसेंशियल और वाइटल सब्सटेंस है। एक और इंपॉर्टेंट, एक डिफरेंट बात अगर मैं यहाँ पर करूं तो हम वर्ल्ड WATER डे कब मनाते हैं?
वर्ल्ड Water डे। क्या आपको याद है? हम वर्ल्ड Water डे मनाते हैं ताकि हमें याद रहे कि ये Water जो है वो एक एसेंशियल, एक वाइटल सब्सटेंस है, ठीक है। It is very essential for our life, तो हमें इसे यहाँ पर वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो हम वर्ल्ड Water डे कब मनाते हैं? ये याद दिलाने के लिए लोगों को हम वर्ल्ड Water डे मनाते हैं और हमें मनाना चाहिए और उस वक्त हमें जो है ये याद रखना चाहिए। तो वर्ल्ड Water डे मनाते हैं हम 22 मार्च को। कब मनाते हैं? 22 मार्च को मनाया जाता है आपका क्या? वर्ल्ड Water डे। ओके, तो याद रखिएगा वर्ल्ड Water डे कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। ओके, तो यहाँ पर हम जो है याद रखते हैं, है ना, कैसे कि हम Water जो है हमारा यहाँ पर एज अ एसेंशियल क्या है, सब्सटेंस है, वाइटल सब्सटेंस है, जिसे हमें वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। ओके, चल ना Water जो है एग्जिस्ट करता है। स्टेट्स ऑफ Water की अगर मैं बात करूं तो तीन स्टेट्स के अंदर बेसिकली एग्जिस्ट करता है ना, तीन ही स्टेट मेनली है हमारे यहाँ पर किसकी, मैटर की, है ना। Water क्या है आपका, मैटर ही है, ठीक है। Water भी क्या है, मैटर है। ओके, और मैटर की यहाँ पर तीन स्टेट होती है। Water एक ऐसा सब्सटेंस है जिसकी हमें तीनों ही स्टेट यहाँ पर देखने को मिलती है। कौन कौन सी? Solid state in the form of ice, okay, यहाँ पर हमें जो है उसका vapour स्टेट मिलता है in the form of steam, और लिक्विड स्टेट में तो वो क्या रहता है आपका, in the form of water, ठीक है। ये जो vapour स्टेट है, स्टीम स्टेट है, ठीक है, ये क्या है, गैसेस स्टेट है, ठीक है। तो ये गैसेस हो गई, यहाँ पर solid में वो आइस फॉर्म में प्रेजेंट रहता है और लिक्विड में वो नॉर्मल Water की फॉर्म में ही प्रेजेंट रहता है, ठीक है। तो बेसिकली ये तीन स्टेट है, इनके डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पे ये हमें एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है, आ, हमें दिखाई देती हैं, ठीक है। अब Water को आप क्या करोगे, बॉईल करोगे 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे, वो क्या होगा, स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। Water को आप यहाँ पर कूल करोगे, फ्रीज करोगे, तो वो 0 डिग्री से कम जाने पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर फ्रीज हो जाएगा। 0 डिग्री पे वो क्या होने लग जाएगा, फ्रीज होने लग जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप तीनों ही स्टेट को जो है इंटरकन्वर्ट भी कर सकते हो, है ना। यानी कि ऐसा तो नहीं है कि हमने जो है Water को एक बार फ्रीज कर दिया तो वो यहाँ पर सपोज हमने फ्रिज में जो है आइस क्यूब्स रख दी, है ना, जमा दी, मतलब Water रख दिया और उसकी आइस क्यूब्स बन गई, तो वापस से हम उसे जो है Water में कन्वर्ट नहीं कर सकते। हम कहीं भी उन्हें यूज करें, सपोज आपने लेमनेड बनाया और उसके अंदर आपने जो है आइस क्यूब्स डाली, तो वो किस में कन्वर्ट हो जाती है, वापस से Water के अंदर कन्वर्ट हो जाती है, है ना। कोई भी कोल्ड ड्रिंक वगैरह आप पीते हैं तो उसमें क्या डालते हैं, वहां से आइस क्यूब्स निकाल करके डालते हैं, ओके। तो इस तरीके से इन्हें इंटरकन्वर्ट किया जा सकता है, है ना। अगर आप टेम्परेचर दोगे तो आइस भी जो है वापस से किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, Water में कन्वर्ट हो जाएगी, और Water को फर्दर आपने जो है टेम्परेचर दिया तो वो स्टीम में हो जाएगा, और स्टीम को आपने फर्दर कूल किया तो वो वापस से किसमें आ जाएगी, Water के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से Water की तीनों ही स्टेट आपस में क्या है, यहाँ पर इंटरकन्वर्ट हम इन्हें कर सकते हैं, ठीक है, इंटर रिलेटेड हैं, इंटरकन्वर्ट कर सकते हैं ऑन डिफरेंट टेम्परेचर, ठीक है। अगर हम उसका टेम्परेचर जो है चेंज कर दें तो हम उसे जो है किसी भी स्टेट के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है, अंडरस्टूड। सो Water यहाँ पर जो है एयर के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है, अर्थ सरफेस पे प्रेजेंट है, यहाँ पर ग्राउंड के अंदर भी प्रेजेंट है, ठीक है, सब जगह Water ही Water प्रेजेंट है। हमारी अर्थ ये ब्लू क्यों है, यहाँ पर मोस्ट ऑफ द कंटेंट जो है वो क्या है, Water है। अराउंड 71% यहाँ पर क्या है, अर्थ के ऊपर Water प्रेजेंट है, बट उसमें से कुछ ही परसेंट जो है वो यूजेबल है, बाकी सारा यहाँ पर क्या है, in the form of ocean. Ocean कितने हैं, बिल्कुल आप उसका एंड नहीं देख सकते, है ना, जहां से भी वो स्टार्ट होता है और फिर जहां तक आपकी नजर जाती है आपको पानी ही पानी दिखाई देता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप कहीं बीच में फंस जाए, ओके, तो आपको किनारा ढूंढते ढूंढते जो है आपकी यहाँ पर लाइफ भी जा सकती है, है ना, बट आपको किनारा नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर बहुत ही जो है about we can say that बहुत सारे किलोमीटर्स तक, ठीक है, बहुत लंबा यहाँ पर क्या है, ओशियन फैला हुआ है, ओके। सो सी यहाँ पर Water एयर के अंदर प्रेजेंट है in the form of vapours, okay, यहाँ पर Water अर्थ सरफेस पे प्रेजेंट है in the form of rivers, lakes, ठीक है, और यहाँ पर ग्राउंड Water भी प्रेजेंट है in the form of wells, है ना। तो यहाँ पर Water जो है शेप करता है हमारे किसको, इकोसिस्टम को, ठीक है। यहाँ पर dramatic range of natural ecosystem, ठीक है, Water क्या करता है, it gives shape to your natural ecosystem. इसकी वजह से हमारा यहाँ पर इकोसिस्टम जो है वो बना हुआ है, ओके। यहाँ पर Water वेपर्स जो हैं उठते हैं थ्रू इवेपोरेशन और यहाँ पर क्लाउड्स में जाते हैं, क्लाउड्स में वो कंडेंस होते हैं, कंडेंस होके यहाँ पर वापस से रेनफॉल की फॉर्म में जो है Water वापस से आपकी अर्थ सरफेस पे आ जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, Water साइकिल है जो कंटिन्यूअसली क्या कर रही है, चल रही है, और इसकी वजह से यहाँ पर क्या हो रहा है, बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपने यहाँ पर स्लोगन तो सुना ही होगा कभी ना कभी, कहीं ना कहीं, ठीक है। क्या है स्लोगन, जल है तो कल है।
है ना। अगर आज हमारे पास WATER है तो वी हैव फ्यूचर, है ना। हमारे पास क्या है, फ्यूचर है। That is if you have water you can think of future. अगर आपके पास आज WATER है तो आप अपने फ्यूचर का सोच सकते हैं आगे। अगर आपके पास WATER नहीं है तो आप अपने फ्यूचर का आगे सोच नहीं सकते, क्योंकि यहाँ पर जो है WATER क्या होने वाला है, WATER के बिना आप यहाँ पर कुछ दिन ही सर्वाइव कर पाएंगे, ठीक है। तो अगर आज आप WATER सेव करते हैं तो ही आप वहां पर आगे की लाइफ अपनी यहाँ पर, अ, सोच सकते हैं और यहाँ पर, अ, उसके बारे में आप यहाँ पर थॉट प्रोसेस कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास WATER आज नहीं है, क्योंकि बहुत सारी स्टेट में अब ऐसी कंडीशन आ गई है कि वहां पर WATER जो है बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, ग्राउंड WATER बिल्कुल जो है ख़त्म हो चुका है, वहाँ पर कोई ऐसा नेचुरल RESORCE नहीं है जैसे कि रिवर पॉन्ड हो गया, लेक्स हो गई, जहाँ से, अ, जो है WATER की सप्लाई की जा सके, ठीक है, या फिर नेचुरली उनके अंदर क्या रहे, WATER स्टोर्ड रहे, ओके। सो यहाँ पर ऐसा, अ, सुनने में आया था, ठीक है, कि, अ, जो बेंगलोर है, है ना, और चेन्नई है, है ना, चेन्नई में वहाँ पर जो है बिल्कुल एकदम ड्राउट वाली सिचुएशन आ गई है, बिल्कुल सूखा पड़ गया है, WATER वहाँ पर बिल्कुल जो है एक तरीके से ख़त्म हो गया। कुछ सिटीज़ के अंदर बात कर रहे हैं, ये फैल भी सकता है, बढ़ भी सकता है, है ना। अभी तो कुछ सिटीज़ से स्टार्ट हुआ है। एक साइंटिस्ट ने यहाँ पर जो है नॉलेज, अ, जो है अपना थॉट दिया था कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो अराउंड यहाँ पर, अ, 2022 तक जो है बहुत सारी, अ, स्टेट्स और we can say that, uh, cities, कुछ सिटीज़ अराउंड 20 सिटीज़ जो है वहां पर बिल्कुल एकदम सूखा पड़ जाएगा, ओके। तो चेन्नई से यहाँ पर ये शुरुआत हो चुकी है, वहां पर टैंकर्स के थ्रू पानी पहुंचाया जा रहा है समर्स के दौरान, ठीक है। समर्स के दौरान वहां पर बिल्कुल भी पानी नहीं था, ओके। तो टैंकर्स के थ्रू वहां पर पानी पहुंचाया गया, लोगों ने उसे यूज़ किया और वहां पर जो है अपनी डेली नीड्स पूरी की, ठीक है। बट वहां पर बहुत ज़्यादा क्या हो रही है, स्कैरसिटी हो रही है, किसकी, WATER की, ठीक है। वहां पर WATER वहां पर बिल्कुल भी जो है नहीं है, ख़त्म हो रहा है, ओके। सो इस तरीके से, अ, WATER को यहाँ पर जुडिशली यूज़ करना ज़रूरी है, बिकॉज WATER नहीं रहेगा तो हमारा फ्यूचर भी नहीं रहेगा, क्योंकि WATER से ही जो है बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर, अ, चल रही है, ठीक है। हमारी बॉडी ही बेसिकली फंक्शन कर रही है किसकी वजह से, WATER की वजह से, ठीक है। और डेली हमें जो है यहाँ पर as per the doctor advice हमें जो है अराउंड 8 टू 10 ग्लास ऑफ WATER डेली कंज्यूम करना चाहिए हमारी बॉडी की प्रॉपर फंक्शन के लिए, ठीक है। अगर ऐसा आप नहीं करते हैं तो अंदर ही अंदर आपके पेट में जो है कुछ ना कुछ यहाँ पर, अ, बीमारियां, डिजीज जो हैं पैदा होंगी, है ना, उनका जो है यहाँ पर बर्थ होगा।
तो वो आगे चल के आपको यहाँ पर परेशान करने वाली है। आपकी किडनीज में, ठीक है, जो है पूरा यहाँ पर फिल्टर चलता रहता है, किसका, ब्लड का, है ना। तो यहाँ पर प्रॉपर नहीं होगा, आपकी हार्ट जो है प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं होगा, ब्लड की क्लॉटिंग होने लग जाएगी, ब्लड जो है वो पतला नहीं रहेगा, गाढ़ा हो जाएगा, गाढ़ा हो जाएगा तो वो प्रॉपरली फ्लो नहीं करेगा आपकी वेन्स के अंदर, ठीक है। खाना आपका डाइजेस्ट नहीं होगा, ब्रेन की प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं होगी, ब्रेन के अंदर सारे फ्लूइड्स हैं, ओके, तो वो यहाँ पर किस तरीके से चल रहे हैं, है ना। कभी आपने देखा होगा आपका जो है मान लो सिर दर्द होता हो, आपका तो नहीं होता होगा, अगर कभी देखा बड़ों का होता है, ठीक है, मैंने भी ट्राई करके देखा, अगर आप प्रॉपर वहां पर water लेते हैं, है ना, तो बहुत सारी चीज़ें तो वैसे ही ठीक हो जाती है, सिर दर्द भी ठीक हो जाता है, है ना। तो वो क्या था, वो वहां पर water की कमी की वजह से प्रॉपर फ्लूइड्स नहीं पहुंच पा रहे थे। जैसे ही आपने water लिया, थोड़ा रिलैक्स किया, ठीक है, तो वहां पर water जो है वो काम कर देता है, है ना। बहुत सारी चीज़ें सिंपल water से ही सॉल्व हो जाती हैं, बहुत सारे डिजीज़ अगर आप यहाँ पर साफ पानी पीते हैं तो, ठीक है, साफ पानी पीना चाहिए। आजकल सबके घरों में जो है आरओ वगैरह लगा हुआ है। तो आगे बात करते हैं water के बारे में, that for the earth inhabited diversity of resources also mean the great disparities in well-being and the development. ठीक है, यहाँ पर अगर हम बात करें अर्थ के इनहेबिटेंट्स की, ठीक है, तो यहाँ पर diversity of resources also mean, यहाँ पर डाइवर्सिटी है, बहुत सारी RESOURCES प्रेजेंट है हमारे अर्थ सरफेस पे, उनका मतलब यहाँ पर क्या है, उनकी डिस्पैरिटी और उनका डेवलपमेंट, उनकी वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पर डेवलपमेंट हो रहा है। As we degrade the quality of our water, अगर हम क्या करते हैं, डिग्रेड करते हैं क्वालिटी ऑफ water, यानी कि फ्रेश water के अंदर Waste Water मिक्स कर देते हैं, जैसे कि फैक्ट्री वेस्ट जो है, कोई भी आपके घरों का वेस्ट किसके अंदर जा रहा है, अगर पास से कोई वहां पर रिवर है तो उसके अंदर डाला जा रहा है, है ना, तो वहां पर वो क्या हो रहा है, जो फ्रेश water है रिवर का उसे हम क्या कर रहे हैं, डिग्रेड कर रहे हैं, गंदा कर रहे हैं, ठीक है। And modify the natural ecosystem on which people and life depend, जिनके ऊपर क्या हो रहा है, पीपल और लाइफ जो है सब कोई, हर कोई जो है उस पर डिपेंडेंट है। We also threaten our own survival, हम जो है अपने खुद के लिए खतरा बन रहे हैं, है ना, हम खुद के लिए यहाँ पर क्या है, नुकसान कर रहे हैं, खुद का ही नुकसान कर रहे हैं, खुद के लिए ही एक तरीके से खतरा बन रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, तो this was basic introduction, okay. अब हम डिस्कस करते हैं किसके बारे में, Availability of water. Water आपके यहाँ पर जो है कितना अवेलेबल है, ठीक है। Availability of water, water is your most widely occurring substances on this planet, है ना। इस प्लैनेट पे जो कि water है वो क्या है, मोस्ट वाइडली एसेंशियल सब्सटेंस है, ठीक है, और यहाँ पर बहुत सारा प्रेजेंट है। कितना? बहुत सारा, अराउंड यहाँ पर 94 टू 97 बोलते हैं, ठीक है। परसेंटेज आपको डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट दिया होगा, है ना। हम 94 टू 95, 97 यहाँ पर कंसिडर करके चलते हैं, ठीक है। Now see, globally distributed by hydrological cycle, यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, कुछ जगह पर पानी है, कुछ जगह पर पानी नहीं है, है ना। डेजर्ट हो गए जैसे, वहां पर पानी की बहुत कमी है, पानी होता ही नहीं है वहां पर, ठीक है। कुछ जगह पर यहाँ पर, अ, जो है, अ, आइसलैंड है, ठीक है, या फिर बोले ओशियंस हैं, और या फिर पॉन्ड्स हैं, कहीं सिटीज में से, कहीं स्टेट्स में से बड़ी-बड़ी रिवर्स निकल रही हैं, तो वहां पर क्या है, WATER जो है डिफरेंट डिफरेंट जगह पर अवेलेबल है। Okay, now driven by the energy cycle, the circulation of water power most of the other natural cycle and the condition of weather and climate. यहाँ पर डिपेंड करता है, ठीक है, WATER किस पे, कंडीशन ऑफ वेदर और यहाँ पर क्लाइमेट की, ठीक है। कहीं पर किसी जगह जो है बहुत बारिश हो जाती है जिसकी वजह से फ्लड्स आ जाते हैं, प्रॉपर यहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम नहीं होता तो उसकी वजह से वहाँ पर फ्लड्स आ जाते हैं। कहीं कहीं बारिश जो है, अ, होती ही ज़्यादा है और कहीं कहीं पर बिल्कुल भी जो है किसी साल बारिश होती है, किसी साल नहीं होती, ठीक है। तो जिस साल नहीं होती वहाँ उस साल जो है दिक्कत आ जाती है WATER की, अ, थोड़ा सा ड्राउट जो है सीज़न उसे कह सकते हैं, है ना, वहाँ पर पानी जो है बिल्कुल नहीं रहता। और कहीं कहीं पर जो है इतना पानी आ जाता है कि यहाँ पर फ्लड्स आ जाते हैं और लोगों को नुकसान होता है, ठीक है, लोगों के घर डूब जाते हैं, पानी का प्रॉपर यहाँ पर ड्रेनेज नहीं हो पाता। Okay, so water has shaped the earth evolution and continues to fashion its program, ठीक है। WATER जो है यहाँ पर शेप करता है किसे, पूरे इकोसिस्टम को, ओके। यहाँ पर जो है, अ, अर्थ को शेप करता है, पूरे इकोसिस्टम को शेप करता है, है ना। और आप देखें अर्थ की इमेज कैसी बनाई जाती है, ब्लू कलर की, ठीक है। कुछ कुछ जगह पर यहाँ पर जो है, अ, लैंड दिखाया जाता है, तो वो ब्लू सारा क्या है, वो WATER ही है। क्या है वो, WATER ही है, ठीक है। नाउ अराउंड यहाँ पर जो है आपका, अगर परसेंटेज की बात करें, अभी आगे बात करते हैं परसेंटेज की डिटेल में बात करेंगे। Okay, now see, this is the water precipitated from the atmosphere. Water जो है क्या होता है यहाँ पर, प्रेसिपिटेट होता है किससे, एटमॉस्फेयर से ऑन टू लैंड, ठीक है। और कहाँ पर आता है, वापस से लैंड पे आता है, है ना। जैसे कि WATER इवेपोरेट हो रहा है, इवेपोरेट होने के बाद वहां पर क्लाउड्स में स्टोर हो जाता है, where it may stored in the liquid और solid फॉर्म, ठीक है। यहाँ पर स्टोर होता है किसमें, लिक्विड और solid फॉर्म में, एंड कैन मूव लेटली और literally and vertically and between the one phase to another phase by evaporation.
इवेपोरेशन की हेल्प से, जैसा कि आपको बताया WATER साइकिल किस तरीके से रन करती है, आपके सरफेस पे जो WATER प्रेजेंट है वो यहाँ पर क्या हो रहा है, इवेपोरेट हो रहा है, ठीक है। इवेपोरेशन किसी भी टेम्परेचर पे हो जाता है, तो यहाँ पर WATER समर्स के अंदर जनरली है ना मैक्सिमम इवेपोरेशन होता है और कंटिन्यूअसली जो है वो इवेपोरेट होता ही रहता है, ठीक है। तो इवेपोरेट हो रहा है तो इवेपोरेट होने पर यहाँ पर इम्प्योरिटीज नहीं रहती, वो फ्रेश वेपर्स ही रहती हैं, सारी गैसेस फॉर्म रहता है, ऊपर उठता रहता है, उठता रहता है और यहाँ पर क्लाउड्स में चला जाता है। क्लाउड्स में वहां पर टेम्परेचर कम होता है, टेम्परेचर कम होने की वजह से वो वेपर्स यहाँ पर क्या हो जाते हैं, कंडेंस हो जाते हैं। कंडेंस होने के बाद वहां पर इकट्ठे होते रहते हैं, इकट्ठे होते होते जैसे कि बहुत सारा क्लाउड्स जब हैवी हो गए, हैवी होने के बाद वो जहां पर टेम्परेचर ज्यादा रहता है वहां पर उस तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं, जहां पर लो टेम्परेचर रहता है वहां उस तरफ क्या हो जाते हैं, अट्रैक्ट हो जाते हैं आपके क्या, WATER वेपर्स और we can say that clouds, ठीक है। और वहां पर फिर वो रेनफॉल कर देते हैं, बरस जाते हैं, ठीक है। तो यहां पर इवेपोरेशन होता है, फिर कंडेंसेशन होता है, फ्रीजिंग होती है and thawing on the land surface, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है, फ्रीजिंग हो जाती है, कंडेंसेशन होता है और इवेपोरेशन होता रहता है, किसका, WATER का। ये प्रोसेस जो है कंटिन्यूअसली चलता रहता है। This water can travel at widely differ velocities, usually by predictable pathways which can slowly change with time. जो भी WATER वेपर्स, जो भी क्लाउड्स वहां पर मूव करते हैं उनको हम प्रिडिक्ट करते हैं, है ना। वेदर वाले क्या करते हैं यहाँ पर, वेदर जो एसोसिएशन है वो सब क्या करती है यहाँ पर प्रिडिक्ट करती है। वो बहुत बार उनकी प्रेडिक्शन जो है सही जाती है, बहुत बार उनकी प्रेडिक्शन जो है सही नहीं हो पाती, क्योंकि ये जो है हमारे कंट्रोल में नहीं है, ये नेचर के कंट्रोल में है और यहाँ पर वेपर्स किस साइड भी मूव हो जाते हैं, है ना। वेदर वाले जो है, वेदर एसोसिएशन यहाँ पर क्या करते हैं, बता देते हैं कि यहाँ पर तीन चार दिनों में जो है तेज बारिश की आशंका है, है ना, तेज बारिश यहाँ पर हो सकती है, ठीक है। तो वेदर एसोसिएशन यहाँ पर बता देता है। वो किस वजह से बताता है, वो वेपर्स को यहाँ पर जो भी क्लाउड्स मूव करते हैं उनको पूरा चेक करते रहता है, ठीक है। यहाँ पर सैटेलाइट्स के थ्रू, किसी भी हेल्प के थ्रू, यहाँ पर मशीनरीज और इंटेलिजेंस के थ्रू वो क्या करते रहते हैं, चेक करते रहते हैं और वो बता देते हैं कि यहाँ पर अगर इस स्पीड से, इस वेलोसिटी से जो वेपर्स हैं वो मूव कर रहे हैं तो यहाँ पर जो है दो से तीन दिन के अंदर बारिश हो जाएगी, या फिर यहाँ पर आगे आसपास कहीं भी WATER वेपर्स नहीं है तो यहाँ पर अब बारिश नहीं होगी या बारिश होना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर इन्हें जो है एग्जामिन किया जाता है, चेक किया जाता है और ये मूव करते हैं, ठीक है। अब हम अगर बात करें अवेलेबिलिटी, ओके, water हमारे पास अवेलेबल है बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट जो है यहाँ पर सोर्सेज में, RESOURCES में, ठीक है। अबाउट अगर हम बात करें three fourth of earth surface is covered with water, है ना। थ्री फोर्थ ऑफ हमारा अर्थ सरफेस जो है वो किससे कवर्ड है? Water से कवर्ड है। Water is found in puddles, pond, river, lake and ocean, है ना। ओशियन में, रिवर्स में, लेक्स में, पॉन्ड्स में, ठीक है, इन डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज में जो है हमारा यहाँ पर water प्रेजेंट है, ठीक है। It is present under the ground and in the form of glaciers also, ठीक है, in the form of ice. हमारे पास water जो है ग्राउंड water भी प्रेजेंट है, यानी कि सरफेस के अंदर भी प्रेजेंट है, और in the form of glaciers भी हमारे पास जो है water प्रेजेंट है। It is also present in air and in in the form of water vapours. ये कहाँ पर प्रेजेंट है? एयर के, इवन एयर के अंदर भी water आपका प्रेजेंट है in the form of water vapours. तो यहाँ पर आप इससे देख सकते हैं, ये स्केल आपको दिखा रखा है, ठीक है। स्केल में आपको बताया है कि ऑल water ऑन अर्थ, ठीक है, सारा water कितना है यहाँ पर 97%, सॉरी 100% अगर हम लें water, ओके, तो यहाँ पर 97 उसमें से कितना है, 97 यहाँ पर सलाइन water है, ओशियन water है, जो कि किसी भी काम का नहीं है, उसे हम यहाँ पर यूज नहीं ले पाएंगे। ओके, नाउ उसके अंदर जो बचा आपका थर्ड परसेंट वो क्या है, थर्ड तीन परसेंट, ओके, तीन परसेंट क्या है यहाँ पर, फ्रेश water है। जो ये तीन परसेंट आपको दिख रहा है बचा हुआ, ये क्या है आपका पूरा फ्रेश water है, जिसे आप यहाँ पर यूज ले सकते हैं, जो कि आपके काम का है, ठीक है। उस तीन परसेंट में से भी आगे फर्दर हम जब उसे डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर जो कि आपका that is most of it is in the form of glaciers. किस फॉर्म में है? आइस की फॉर्म में, उसे भी हम यहाँ पर यूज नहीं ले पाते, है ना। वो यहाँ पर समर्स के अंदर जो है धीरे धीरे पिघलता है, ठीक है, तो वो यहाँ पर रिवर्स के अंदर आता है, ठीक है, हिमालय से water आता है, ओके, बट यहाँ पर most of it is in the form of ice caps और यहाँ पर ग्लेशियर्स की फॉर्म में। ओके, नाउ नेक्स्ट यहाँ पर ग्राउंड water है कितना, इसमें से है ना, इस तीन परसेंट में से जो है सिक्सटी एट परसेंट आपका ग्लेशियर्स की फॉर्म में है, उसमें से आपका यहाँ पर थर्टी परसेंट जो है वो ग्राउंड water की फॉर्म में प्रेजेंट है।
ठीक है। फर्दर यहाँ पर जो 0.9% बचता है वो क्या है आपका सरफेस WATER है। वो क्या है आपका सरफेस WATER. और सरफेस WATER का मतलब यहाँ पर in the form of lakes, ठीक है, रिवर्स, ओके, लेक्स है और स्वैम्स है, ठीक है। तो यहाँ पर लेक्स में जो है वो अराउंड यहाँ पर जो सरफेस WATER जिसे हम बोलते हैं 0.3%, ठीक है, और उसमें से यहाँ पर बहुत सारा जो है लेक्स में प्रेजेंट है। फर्दर यहाँ पर बहुत कम जो है रिवर्स अब बची हैं, ओके, और बाकी यहाँ पर जो है स्वैम्स है, ओके। सो इस तरीके से आपका परसेंटेज डिवाइडेड है। बहुत कम हमारे पास फ्रेश WATER है, है ना, जैसा कि आप देख सकते हैं 3% ही पूरे अर्थ का क्या है आपका in the form of fresh water available है, और उसमें से भी हमारे पास कुछ ही पॉइंट्स के अंदर क्या प्रेजेंट है, परसेंटेज के अंदर WATER प्रेजेंट है, है ना। उसमें से भी आपका यहाँ पर जो है मैक्सिमम चला जाता है किसमें, in the form of glaciers, okay. So बहुत बहुत कम हमारे पास जो है इवन WATER प्रेजेंट है, ठीक है, in the form of lake, ponds, okay. अगर आप देखते हैं कि भाई काफ़ी सारा पानी है और आपके सिटी में, आपके शहर में, है ना, आसपास कोई लेक जा रही है, ओके, या फिर रिवर है, और आप सोचते हैं कि इसमें जो है हमेशा पानी ही रहता है और हम इसे जो है कितना भी यूज़ कर सकते हैं, तो you are wrong there, okay, ऐसा नहीं है, ओके, वो हमेशा नहीं रहने वाला है। अगर आप उसे जो है यहाँ पर बिल्कुल भी जो है ध्यान नहीं रखते हैं, जुडिशली यूज़ नहीं करते हैं, तो आने वाले फ्यूचर में आपको ही दिक्कत होने वाली है। अगर you are lucky if you have uh, the river or ponds or lakes in your city, in your locality, but if you don't use it uh, judicially, it will uh, cost you in your future, ठीक है, ये आपको आपके फ्यूचर में जो है कॉस्ट करने वाला है, यानी कि आपको महंगा पड़ेगा, ओके। चलिए आगे बढ़े। Now see, this is the availability of water. Percentage आपसे जो है यहाँ पर मेन uh, मेन जो है चीजें वो पूछेगा, ठीक है, फ्रेश WATER की पूछेगा और यहाँ पर सलाइन WATER की पूछेगा, तो इसकी आपको जो है यहाँ पर याद रखना है। ग्लेशियर्स का पूछ सकता है, ग्लेशियर्स का आप लिख सकते हैं यहाँ पर 3 है, तो 3 में से 2.1% जो है वो क्या है, in the form of glaciers आप लिख सकते हैं, ठीक है। बाकी 0.9% जो बचा वो क्या हो गया, उसमें आ जाता है आपका यहाँ पर बाकी सारा सरफेस WATER और ग्राउंड WATER, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर परसेंटेज के जो है नंबर्स डिनोट कर सकते हैं, लिख सकते हैं, ओके। चलिए आगे बढ़े। Now see, We are aware that about 70% of earth surface is covered with water, 71, ठीक है, हमें पता है यहाँ पर 71% जो है अर्थ सरफेस किससे कवर्ड है, WATER से कवर्ड है। Almost all the water on the earth is contained in the seas, ठीक है, यहाँ पर बहुत सारा WATER जो है कंटेन्ड है किसके अंदर, सी के अंदर, ठीक है। Now and in the ocean, river, lakes, ice caps, जैसा कि अभी हमने पढ़ा, ठीक है, in the form of ground और in the form of atmosphere. Atmosphere में भी आपका जो है WATER प्रेजेंट है, ठीक है, in the form of water vapour. However most of this water is not fit for human consumption, है ना। यहाँ पर क्योंकि 97% जो है, अ, किस फॉर्म में है आपका, सलाइन WATER है, ठीक है, ओशियन WATER है, it is not fit for consumption. Direct river से अब उतना फ्रेश नहीं रहे। पहले तो लोग क्या करते थे, पानी लेने जाते थे तो वो रिवर से ही डायरेक्टली अपने जो यहाँ पर अर्दन पॉट्स हैं, मटके हैं, वो सब, अ, फिल कर लेते थे, क्योंकि WATER हमेशा फ्लो करता रहता था, तो फ्लो करता रहता था तो इम्प्योरिटीज उसमें से अपने आप ही जो है, अ, निकल जाती थी, ठीक है, वो अपने आप ही यहाँ पर फ्रेश होता रहता था, ओके। बट अब यहाँ पर हम जो है एक्स्ट्रा उसके अंदर, अ, वेस्ट डालने लगे हैं, ओके, जिसकी वजह से वो यहाँ पर उतना, अ, अपने आप को क्लीन नहीं कर पाता, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर, अ, जो नेचुरल WATER है वो भी अब लगभग जो है फ्रेश नहीं है। तभी हर घर के अंदर जो है यहाँ पर फिल्टर्स लगे हैं, आरओज लगे हैं, ठीक है, और वहाँ से या फिर, अ, water treatment प्लांट से जो पानी आ रहा है वो आपका सही WATER है, यानी क्लीन WATER है, ठीक है, क्योंकि वो वहाँ पर उसे ट्रीट करके ही आपको जो है फर्दर सप्लाई करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारा पानी जो है it is not fit for your consumption. एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है यहाँ पर कि if you consider a bucket of water as your total water present on earth, अगर आप सोचते हैं, अ, अगर आप सपोज हम इमेजिन करें, है ना, एक बकेट है हमारे पास WATER की और वो क्या है, it is your total water present on earth, okay, it is your total water present on earth. तो यहाँ पे क्या होने वाला है, उसमें से अगर आप एक टेबल स्पून ऑफ WATER लें तो it represent your fresh water. कितना सोचने वाली बात है, ठीक है। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है आपका, फ्रेश WATER रिप्रेजेंट कर रहा है in the form of lakes and river, okay. Glaciers को अगर हम हटा दें, ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, इमेजिन करने वाली बात है कि अगर आप क्या लें, एक बकेट लें फुल ऑफ WATER और उसे इमेजिन करें कि ये टोटल अर्थ पे WATER जो प्रेजेंट है वो है, तो उसमें से अगर आप एक टेबल स्पून ऑफ WATER लेते हैं तो उतना WATER प्रेजेंट है आपका in the form of lakes and rivers, okay.
तो सोचने वाली बात है कि कितना कम WATER जो है हमारे पास as a fresh water present है, उससे ही सभी की नीड्स जो हैं कंप्लीट हो रही हैं। ओके, अगर कहीं से हम जो है इस लाइन WATER को किसी भी मेथड से हम इसे यूज़ करना जो है आ, सीख जाएं, ओके, इसे यूज़ करना हम यहाँ पर समझ जाएं, ओके, या फिर ये हमारे किसी ना किसी काम आ जाए तो कितना अच्छा होगा। ओके, सो WATER प्रेजेंट है in the form of ocean, river, ponds, okay, streams में, लेक्स में, ठीक है। ये यहाँ पर हमारे पास नेचुरल सोर्सेज हैं किसके, WATER के डिफरेंट सोर्सेज हैं किसके, WATER के। ओके, अंडरस्टूड। आप चाहें तो इसे नोट कर सकते हैं, ओके, चाहें तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके, समझ आया ना? आगे बढ़े, एक छोटा सा और हमारे पास यहाँ पर है चीज, that is composition of water, है ना। WATER यहाँ पर किस तरीके से उसको कॉम्पोजिट किया गया है, यानी किस तरीके से हमारे पास जो है यहाँ पर प्रेजेंट है। इसका फॉर्मूला होता है एच टू ओ, है ना, हम सबको पता है, बहुत सारी जगहों पे आपने देखा भी होगा। ओके, हमने पहले भी जो है इसके बारे में डिस्कस किया है, पढ़ा है। Okay, now see, water is your compound. Water क्या है यहाँ पर, कंपाउंड है। हम अब यहाँ पर थोड़ा सा इसको यहाँ पर कॉम्पोजिशन में आ रहे हैं, यानी कि डिटेल में देखना है किस तरीके से बना है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलके बनता है आपका क्या, water. Okay, so it constitute of element that are your hydrogen and oxygen. Hydrogen और ऑक्सीजन आपस में मिलती है तब जाके फॉर्म होता है आपका क्या, WATER. ठीक है, तो WATER क्या है, एक तरीके से कंपाउंड है, क्योंकि इसके अंदर डिफरेंट एलिमेंट प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है, डिफरेंट एलिमेंट प्रेजेंट है, और वो क्या है, केमिकली बॉन्डेड है। क्या है, केमिकली बॉन्डेड है एक दूसरे से। ठीक है, ऑक्सीजन यहां पर कंबाइन है किसके साथ, दो हाइड्रोजन के साथ। एक ऑक्सीजन एलिमेंट आपका कंबाइन है किसके साथ, दो हाइड्रोजन एलिमेंट के साथ, और ये मिलके यहां पर क्या बनाते हैं, WATER बनाते हैं। ठीक है, now water is your stable compound. Water यहां पर स्टेबल है, ठीक है, बहुत आसानी से आपको मिल जाता है। अनस्टेबल होता तो यहाँ पर वो जो है हम उसे ऐसे नॉर्मली यूज नहीं कर पाते, ना ही रख पाते। But it can be broken into hydrogen and oxygen when electric current is pass through it. ये प्रोसेस, इसका फॉर्मेशन जो है वो रिवर्सिबल है। देखिए, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिला के हम क्या बनाते हैं, यहाँ पर WATER बनाते हैं, एच टू ओ बनाते हैं। ठीक है, अब इस एच टू ओ को हम यहाँ पर फर्दर ब्रेक भी कर सकते हैं। ये कह रहा है कि इस एच टू ओ को हम यहाँ पर, ये प्रोसेस जो है यहाँ पर रिवर्सिबल है। ठीक है, इसे हम यहाँ पर ब्रेक भी कर सकते हैं एच टू और वापस से ओ टू के अंदर, तब जब हम क्या करें, यहाँ पर WATER में से इलेक्ट्रिक करंट पास करेंगे तो यहाँ पर गैसेस लिबरेट होगी, कौन सी, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, WATER आपका यहाँ पर ब्रेक हो जाएगा।
ठीक है, यहाँ पर WATER को हम बना भी सकते हैं किससे, वापस से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से। ठीक है, सो यहाँ पर ये एक केमिकल प्रोसेस है और यहाँ पर WATER का फॉर्मूला क्या है, H two O. Water हमेशा किस रेशियो में प्रेजेंट रहता है, the ratio between hydrogen and oxygen, hydrogen और ऑक्सीजन के बीच में जो रेशियो रहता है WATER में वो क्या रहता है, one is to eight by mass present रहता है। One is to eight by mass क्या रहता है आपका रेशियो प्रेजेंट रहता है किसके बीच में, WATER के अंदर, यानी कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच। कहने का मतलब यानी कि अगर हम इसका मास निकालें, जैसे कि मास की क्या बात कर रहा है ये कि, आ, देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का एटॉमिक मास होता है वन, बट यहाँ पर दो प्रेजेंट है तो हम इसका जो है टू लेंगे। ओके, और यहाँ पर हमें एक्चुअली इस इक्वेशन को बैलेंस आउट करना होगा। ओके, तो यहाँ पर हम लगाते हैं टू और यहाँ पर टू लगाएंगे हम और इसके आगे टू, तो ये अब हो गया कितना, यहाँ पर हो गया ये फोर। ओके, कितना हो गया फोर। तो सी यहाँ पर हमारे पास क्या है, फोर एटम्स हैं, यहाँ पर हमारे पास कितने हो गए अब, यहाँ पर हमारे पास हो गए फोर। ओके, बट ऑक्सीजन का यहाँ पर मास कितना होता है, ऑक्सीजन का होता है यहाँ पर कितना, सॉरी यहाँ पर टू नहीं आने वाला है। ओके, सी ये सिर्फ यहाँ पर टू आएगा, ठीक है, दैट इज, uh, जो है, um, हाइड्रोजन यहाँ पर बैलेंस आउट हो गया, हाइड्रोजन के इधर फोर हैं और इधर भी कितने हैं, फोर एटम्स प्रेजेंट है। ऑक्सीजन के इधर दो हैं और इधर भी दो एटम्स प्रेजेंट है। ये आपको समझ आया, इक्वेशन यहाँ पर बैलेंस है। हाइड्रोजन के यहाँ पर फोर एटम्स प्रेजेंट है बट इसका एटॉमिक मास होता है वन, तो वन इंटू फोर जो है कितना आने वाला है, फोर ही आने वाला है। अब यहाँ पर इसका एटॉमिक मास होता है सिक्सटीन, सिक्सटीन इंटू टू हम करेंगे तो वो कितना आएगा, थर्टी टू। इसे फोर और थर्टी टू को जब हम सिंप्लीफाई करेंगे है ना, तो यहाँ पर रेशियो क्या निकल के आता है, वन इज टू एट का रेशियो निकल के आता है। तो WATER हमेशा प्रेजेंट रहता है one is to eight by mass की फॉर्म में, है ना, बाय वॉल्यूम की फॉर्म में जो है ये प्रेजेंट रहता है आपका two is to one, that is H two O, यानी हाइड्रोजन हमेशा दो प्रेजेंट रहेंगे, है ना, और ऑक्सीजन जो है एक रहेगा, तभी आपका WATER बनेगा, है ना। WATER जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया, ये कोई WATER नहीं होता, है ना, आप कुछ भी फॉर्मूला इसका नहीं लिख सकते, ठीक है, दिस इज नॉट WATER, ठीक है। WATER कहीं भी आप देख लें, रिवर का ले लें, पॉन्ड्स का ले लें, ठीक है, कहीं का भी ले लें, WATER अमेरिका से ले आए, है ना, कहीं से भी, कनाडा से ले आए, हमेशा उसका कॉम्पोजिशन क्या रहने वाला है, फिक्स रहने वाला है, दैट इज एच टू ओ। हमेशा उसका कॉम्पोजिशन क्या रहेगा, फिक्स रहेगा WATER का, एच टू ओ। WATER का कॉम्पोजिशन चेंज नहीं होगा। WATER जो है हमारा क्या है, कंपाउंड है, क्या है, कंपाउंड है, it has fix composition throughout, throughout. Okay, understood, समझ आया आपको? इसे नोट कर लें फटाफट से।
अंडरस्टूड? चल, so this was all about basic introduction about water. हमने जो है इसका कॉम्पोजिशन पढ़ा, इसके बारे में हमने डिस्कस किया। Okay, so I hope you like the video, ठीक है, and if you like it please, uh, जो है यहाँ पर इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें to get the timely notification of all such lovely videos. Okay, and give it a like. Okay, इसी तरीके से पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। मिलते हैं अगले Lecture में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.